So hey guys, welcome back to our channel and I welcome you back to this very amazing series जहाँ पे हम आपके लिए लेके आए हैं derivatives from the very basics till the very advanced level, जहाँ पे हम आपको लेके जाएंगे डेरिवेटिव्स के एकदम ABC से Z तक, जहाँ पे आपको समझ आएगा कैसे आप डेरिवेटिव्स को देख के समझ के उसके इंफॉर्मेशन को इंटरप्रेट करके आप ट्रेड कैसे कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन बताना एक अलग चीज़ है, इंफॉर्मेशन को इंटरप्रेट करके उस पर ट्रेड करना एक बहुत अलग चीज़ है। हमने ऑलरेडी बात कर ली है कैसे ऊपर इंटरेस्ट को देख के आप समझ सकते हैं कि कैसे उसमें चेंजेस आने वाले हैं। चेंज इन ओआई को देख के आप कैसे समझ सकते हैं कि उसमें आप क्या प्रॉफिट बुकिंग या लॉन्ग अनवाइंडिंग को देख रहे हैं या आप शॉर्ट कवरिंग की तरफ देख रहे हैं, आप उसको भी समझ सकते हैं, ट्रैप trading को भी समझ सकते हैं। ऑल्सो हमने बात कर ली है कैसे आप option chain को समझ के, लिक्विडिटी को समझ के, आईवी को समझ के, इंप्लाइड वॉलेटिलिटीज को हम कहते हैं उसको समझ के आप trading कर सकते हैं एंड अपनी चांसेस ऑफ प्रॉफिट को बढ़ा सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं कैसे आप option chain को समझ के दोनों तरफ के मूव्स को कैप्चर कर सकते हैं। क्या मतलब दोनों तरफ के मूव्स को, या तो ऊपर का मूव या नीचे का मूव या न्यूट्रल मूव की मार्केट इसी रेंज में रह जाए तो भी मुझे कुछ फायदा हो जाए, आप ऐसे भी ट्रेड कर सकते हैं। वर्सेस आप कोई डायरेक्शन को पकड़ना चाहते हैं, आप डायरेक्शन को भी सेल कर सकते हैं, या आप किसी डायरेक्शन की तरफ बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली समझते हैं कि ये मूव बहुत तेज आने वाला है तो आप उसकी तरफ बाइंग भी कर सकते हैं। This is not a recommendation, ये आपको सिर्फ समझाने के लिए कि कैसे डेटा को इंटरप्रेट करके आप अपने फेवर में यूज कर सकते हैं। So let's get started. Last video में हमने आपको बताया था कि कैसे आप एनएसई की साइट पे जाके एनएसई ओपन करके निफ्टी के कॉन्ट्रैक्ट को ओपन करके वहां option chain ढूंढ सकते हैं। एंड ये मैंने आपके लिए ऑलरेडी option chain खोली हुई है, तो यहाँ पे आप एनएसई की साइट पे जाके यहाँ के सिंबल्स में सर्च कर सकते हैं निफ्टी। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो निफ्टी में आपको दिख जाएगा in derivatives, Nifty in derivatives आप खोलेंगे आपको ऐसा कुछ पेज दिखेगा एंड यहाँ पे आप option chain में जा सकते हैं। option chain क्लिक करने के बाद आपको ऐसा कुछ दिख जाएगा जहां पे आपको प्रॉपर option chain दिख जाएगी, कैसे आप OI, change in OI, volume, IV, LTP, change, bid quantity, bid ask, ask quantity, strike, ये सबको समझ सकते हैं। ऑलरेडी हमने वीडियो बना दी, अगर आपने नहीं देखी तो आई बटन में आपको दिख जाएगी, वहां पे जाके देख लीजिएगा। And then come back to this video because that is data interpretation. This video is all about interpretation to trade. कैसे आप इंटरप्रिटेटेड डेटा को, कैसे आप समझे हुए डेटा को अपने अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे जो आपने समझा है उस डेटा को आप ट्रेड कर सकते हैं। तो हमने आपसे बात करी थी कैसे आप आईवी को देख के, वॉल्यूम, ओआई, इन सबको देख के ट्रेड कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं, हमें दिखता है कि निफ्टी आज के दिन 250 से 300 के बीच में कहीं क्लोज हुई है। तो मतलब मुझे कैसे पता चला, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि ये आईटीएम है, ये ओटीएम है, तो यही कहीं एटीएम होगा। तो 250 से 300 के बीच में अगर मार्केट क्लोज हुई है that means ये हमारा एटीएम हो गया। और हमें पता है सबसे ज़्यादा ट्रेडेड क्वांटिटी जो होगी आज के दिन, जो आज ही के दिन ट्रेड हुई है, वो होगी हमारे एटीएम के पास। हमें दिख भी रहा है ऑलमोस्ट तीन करोड़ अस्सी लाख, ऑलमोस्ट तीन करोड़ साठ लाख। एंड यहाँ पे भी अगर हम देखें ऑलमोस्ट छः करोड़, चार करोड़, मतलब इतनी बड़ी बड़ी ह्यूज क्वांटिटीज आपको दिख जाएंगी एटीएम के आसपास। बट आप क्या कर सकते हैं, पहली स्ट्रैटेजी तो ये है, आप सिंपली जाके ATM call and ATM put को शॉर्ट कर सकते हैं। वो क्यों आपको दिख रहा है सबसे ज्यादा trading यहाँ पे हुई है, बट इसका प्राइस क्या चल रहा है 0.15। अब यार 0.15 पे आप क्या कमाएंगे क्या खाएंगे, ये इसलिए है क्योंकि ऑलरेडी ये ऑप्शन एक्सपायर हो चुका है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आप क्या कर सकते हैं, डेट में जाके मंथली ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। मंथली ऑप्शन को सिलेक्ट करके आपको दिखेगा कि वॉल्यूम भी थोड़ा सा कम हो जाएगा एंड प्राइस भी थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है उनतीस हज़ार के आसपास ट्रेड हुए हैं कॉन्ट्रैक्ट्स आज के दिन कॉल्स में, एंड पुट में अगर आप देखें तो वॉल्यूम आपको दिख जाएगा 96,000 के आसपास यहाँ पे कहीं ट्रेड हुआ है। तो आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे लास्ट ट्रेडेड प्राइस 475 है एंड पुट का ऑलमोस्ट 267 के आसपास है। तो आप क्या कर सकते हैं, 475 को सेल कर सकते हैं कॉल को एंड 267 के पुट को आप सेल कर सकते हैं। ये मैंने क्यों बोला, ये आप तब कर सकते हैं when you are expecting कि मार्केट इसी रेंज में मंथ के आसपास क्लोज हो जाएगा, यानी मार्केट हो सकता है ऊपर जाए नीचे आ जाए और नीचे जाए वापस ऊपर आ जाए, इसी रेंज में इसी वॉलेटिलिटी के आसपास कहीं जाके क्लोज हो जाएगा एंड आपको सारा थीटा डिके मिल जाएगा। यानी ये जो प्राइस है इसमें कुछ ऑप्शन का प्रीमियम अपना है, यानी जिसको हम कहते हैं आईवी। अब ये आईवी इंप्लाइड वॉलेटिलिटी नहीं है जो option chain में दिख रही है, ये आईवी है इंट्रिंसिक वैल्यू, जो उसकी वैल्यू होनी चाहिए वर्सेस टीवी टाइम वैल्यू। तो आपको time value as an option seller मिल जाएगी अगर मार्केट यहीं कहीं रहता है। बट अगर मार्केट मूव हो गया तो क्या, तो आप दूसरी स्ट्रैटेजी को यूज कर सकते हैं जो मैंने आपको बताया था, आप वॉल्यूम देख के या ओआई देख के उसको यूज कर सकते हैं। अब हम एटीएम को छोड़ देते हैं, दूसरी स्ट्रैटेजी के लिए हम चलते हैं थोड़ा सा दूर दूर के लिए। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हमने देखा सबसे ज्यादा वॉल्यूम हमें कहाँ दिख रही है, तो ऑलमोस्ट अराउंड दिस लेवल 12,200 कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे सेल हो रहे हैं एंड बिड एंड आस्क भी हमें ठीक ठाक दिख रहे हैं। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, चलिए ये वाला ले लेते हैं। अगर हमें ऐसा लगता है कि क्वान्टिटी इनमें ज़्यादा है, बट आपको मोस्टली मैं बताऊं कि आपको हमेशा राउंड लेवल के आसपास ट्रेड करना चाहिए। उससे क्या होता है, आपको इन दी एंड जब आपको एग्जिट करना होगा तो आपको लिक्विडिटी ज़्यादा मिलेगी। अगर मार्केट रेंज में मूव हुआ या बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे मूव हुआ तो हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए हमारे पास दूसरी स्ट्रैटेजी है क्या, जहां पे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि जहां पे सबसे ज़्यादा ओआई हो या वॉल्यूम हो या आईवी ज़्यादा हो, वहां पे देख के आप ट्रेड कर सकते हैं। ऑलमोस्ट आपको एटीएम को छोड़ देना है, मतलब आपको ये नहीं देखना कि बहुत छोटी रेंज में रह जाए मार्केट, आपको देखना है कि मार्केट ज़्यादा बड़ी रेंज में मूव करे, यानी यहाँ से अगर मार्केट ऊपर जाए या फिर यहाँ से मार्केट नीचे जाए और होल्ड करे तो भी आपको फायदा हो। तो आप क्या कर सकते हैं, कॉल में आप ओटीएम की तरफ जा सकते हैं। अब ये ओटीएम क्या मैंने आपको बताया था, व्हाइट वाली साइड ओटीएम है एंड इसमें आपको देखना है मोस्ट ओआई कहाँ पे है। तो आपने देखा एक लाख पच्चीस हजार ओआई यहाँ पे है, पच्चीस हजार पाँच सौ के आसपास, एंड यहाँ पे आपको बिड क्वांटिटी आस्क क्वांटिटी कोई बहुत ज्यादा नहीं दिख रही, तो हम और थोड़ा सा नीचे जाएंगे, ऑलमोस्ट दिस 38,000 क्वांटिटी ओआई एक अच्छा ओआई है वर्सेस हम यहाँ पे भी देख सकते हैं। अगर हम थोड़ा सा और ज्यादा कंजर्वेटिव हो जाएं तो 26,000 के स्ट्राइक प्राइस पे हमें दिख रहा है, ओआई भी ज्यादा है, चेंज इन ओआई भी आज बड़ा है, वॉल्यूम ट्रेडेड भी काफी ज्यादा है, आईवी भी ठीक ठाक है and bid and ask quantity भी ठीक अच्छी क्वांटिटी में लिक्विडिटी है। तो हम क्या कर सकते हैं, छब्बीस हजार का कॉल जो आज के दिन एक सौ अठारह रुपए पे चल रहा है, इसको सेल कर सकते हैं।
छब्बीस हज़ार क्या हो गई हमारी एक रेजिस्टेंस हो गई, हमने सोचा कि मार्केट छब्बीस हज़ार से ऊपर नहीं जाएगी। एंड दूसरा हम क्या कर सकते हैं, सिमिलरली हम पुट ऑप्शन में क्या कर सकते हैं, ओटीएम कॉल को, ओटीएम पुट को सेल कर सकते हैं जिसमें ओआई भी ज्यादा हो एंड वॉल्यूम भी ज्यादा हो। फॉर एग्जांपल दिस लेवल 67,000 का यहाँ पे हमें ओआई दिख रहा है, चेंज इन ओआई भी आज के दिन बढ़ा है, वॉल्यूम भी अच्छी खासी ट्रेड हुई है आज के दिन, but ask quantity and bid quantity में कोई ज़्यादा वो नहीं है, कोई ज़्यादा लिक्विडिटी नहीं है। दैट मीन्स सिर्फ 100 क्वांटिटी सेल हो रही है, 25 क्वांटिटी बाय हो रही है, जो बहुत ज़्यादा नहीं होता। तो हम कोई लिक्विड कॉन्ट्रैक्ट को देखना चाहते हैं तो हम उसके लिए थोड़ा सा और ऊपर चलते हैं या थोड़ा सा इससे नीचे देख लेते हैं इसके आसपास क्या है। हमें दिख रहा है यहाँ पे 1775 क्वांटिटी बाय लेने के लिए खड़ी है, मतलब बायर यहाँ पे ओपन है, बट यहाँ पे ओआई नहीं है तो हम इसको ट्रेड नहीं कर सकते। फिर हम इसको इस पे चलते हैं, 23,000 के आसपास हमें दिख रहा है ओआई, यहाँ पे चेंज इन ओआई भी ठीक है, वॉल्यूम भी है, हमें यहाँ पे but again bid and ask quantity ज़्यादा नहीं दिख रही। हमें बिड एंड आस्क क्वांटिटी कहाँ पे दिख रही है, ऑलमोस्ट अराउंड दिस लेवल। तो हमने क्या किया, 24,800, तो 24,800 पे हमें लिक्विडिटी भी सही दिख रही है, यानी बिड एंड आस्क की क्वांटिटी भी ज़्यादा दिख रही है। देन हमें क्या दिख रहा है, लास्ट ट्रेडेड प्राइस अराउंड 131 के है, वॉल्यूम भी ठीक है, ओआई भी ठीक है, 38,000 के आसपास है। तो हम क्या कर सकते हैं, 24,800 के पुट ऑप्शन को सेल कर सकते हैं। अब मैं आपको चार्ट्स पे लेके चलता हूँ समझाने के लिए कि हमने एग्जैक्टली किया क्या है एंड इससे हमारा प्रॉफिट एंड लॉस क्या हो सकता है। तो ये मैं आपको लेके आ चुका हूँ निफ्टी के चार्ट पे। आज के दिन आपको दिखेगा थोड़ी सी गिरावट आई हुई है क्योंकि सेबी की न्यूज़ भी थी एंड वर्ल्ड में भी हमारे को दिख रहा है कि कुछ मिसाइल्स लॉन्च करी जा रही हैं जो कुछ खतरे का इंडिकेशन है, बट लेट्स सी आगे क्या होता है। हम अभी क्या बात कर रहे थे कि 26,000 पे हमने कॉल शॉर्ट कर दिया अराउंड दिस लेवल, यहाँ पे हमने कॉल शॉर्ट कर दिया एंड हंड्रेड रुपीज के आसपास हमें कुछ मिल रहे हैं। एंड हमने क्या किया, 24,800 अराउंड दिस लेवल, यहाँ पे हमने पुट शॉर्ट कर दी। तो ये है कॉल शॉर्ट, ये है पुट शॉर्ट एंड यहाँ पे हमें 131 रुपीज के आसपास कुछ मिल रहे हैं। अगर मार्केट इस रेंज में पूरे मंथ में क्लोज हो जाती है, यानी 26,000 से 24,400 के बीच में क्लोज हो जाती है इस पूरी रेंज में, तो हमारे को कितने पैसे मिलेंगे, 131 प्लस 100 यानी 231 के आसपास हमें पैसे मिल जाएंगे। इनटू जो लॉट, इनटू जो कॉन्ट्रैक्ट साइज, इनटू जो लॉट साइज। फॉर एग्जांपल पर लॉट आपने किया तो निफ्टी का इनटू 25 का लॉट है तो आपको इतने पैसे मिल जाएंगे आज के दिन। वर्सेस अगर आपने एग्जांपल लेते 10 लॉट सेल किया तो इनटू 250 आपको इतने पैसे मिल जाएंगे। इसमें आप क्या कर सकते हैं, अगर मार्केट इससे ज्यादा मूव करी या इससे ज्यादा नीचे की तरफ मूव करी तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे ही मार्केट इसको क्लोज करे, इसको काटे, तो आप या तो स्पॉट चार्ट के हिसाब से इसके नीचे क्लोज करते ही आप एग्जिट कर सकते हैं अपनी पोजीशन, या फिर जैसे ही आपके पूरे प्रीमियम का एग्जांपल 231 का प्रीमियम डबल हो जाए, यानी 462 हो जाए पूरा प्रीमियम। अब चाहे वो पुट का प्रीमियम चार गुना होके कॉल का प्रीमियम जीरो हो जाए, या कॉल का प्रीमियम दो गुना होके तीन गुना होके पुट का प्रीमियम जीरो हो जाए, कैसे भी करके दोनों प्रीमियम्स का कंबाइंड प्रीमियम अगर आपके कंबाइंड प्रीमियम से डबल हो जाए तो आप यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं, अपना स्टॉप लॉस ले सकते हैं। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि आपको प्रॉफिट पक्का होगा, बट इसमें प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट इतनी ज्यादा है, मतलब almost around 73 to 80% probability of profit आपको इसमें मिलेगा, यानी 73 से 80 टाइम्स आप प्रॉफिट में क्लोज करेंगे ये वाला ट्रेड। वो कैसे? क्योंकि मार्केट इतनी रेंज में अगर मूव भी कर जाए और वहां पे क्लोज भी कर जाए तो भी आपके दोनों प्रीमियम जीरो हो जाएंगे एंड आप इतनी बड़ी डायरेक्शन को भी ट्रेड कर पाएंगे। तो ये हो गई दूसरी स्ट्रैटेजी। तो अब हम एक और फर्स्ट स्ट्रैटेजी को दोबारा डिस्कस कर सकते हैं। उसमें क्या कर सकते हैं हम, एग्जाम्पल 25,250 आज के दिन मार्केट चल रही है, तो हमने यहीं का कॉल एंड यहीं का पुट हमने सेल कर दिया, कॉल एंड पुट दोनों यहाँ पे सेल कर दिए एंड मार्केट अगर जिगजैग करके वापस यहीं पे क्लोज हो जाती है तो हमें बहुत ज्यादा पैसे मिलेंगे एंड इसकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट 50 से थोड़ी सी ज्यादा रहेगी। बट जैसे मार्केट मूव करती रहेगी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट चेंज होती जाएगी। जितनी बड़ी रेंज उतना ज्यादा प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट बट उतना प्रॉफिट कम, एंड जितनी छोटी रेंज उतना प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कम बट प्रॉफिट का परसेंटेज ज्यादा। ये रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो आपको देख के ट्रेड करना है और अपने एपेटाइट के हिसाब से mostly two times two and half times आपको कंबाइंड प्रीमियम का एसएल रखना है एंड इस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको बाइंग करनी है तो बाइंग आप ऐसे कर सकते हैं जहां पे लिक्विडिटी सबसे ज्यादा आपको दिख रही है एंड वहां से आपको दिख रहा है कि यहां से ऑप्शन या स्पॉट चार्ट बहुत तेजी से ऊपर या बहुत तेजी से नीचे गिर सकता है, तो आप उस वाले स्ट्राइक को बाई कर सकते हैं विद अ हेज कि आप सेल कर दें एक छोटा सा प्रीमियम ताकि आपको एकदम बहुत ज्यादा लॉस ना हो। Finally I hope you like this video and आपको इस इंटरप्रिटेशन से ट्रेड लेने के तरीके समझ आ गए होंगे। अभी भी आपके मन में अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं हमारे से। टिल द टाइम अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और कुछ नया सीखने को मिला होगा तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड नेक्स्ट वीडियोस आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए वो भी बताते जाना ताकि हम आपके लिए डिटेल में वीडियोस लेके आए उन टॉपिक्स पे। एंड इन दी एंड आप कौन से शहर से वीडियो देख रहे हैं ये हमें जरूर बता देना ताकि हमें समझ आए कि आप इंटरेस्टेड हैं ऐसी वीडियोस में और आप वीडियोस को लास्ट तक देखते हैं। Thank you for watching our video. Subscribe to our channel and share this video.